राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों 26 अगस्त को अजा एकादशी है। एकादशी भगवान विष्णु का प्रिय दिन होता है, लेकिन इस बार यह एकादशी बहुत खास है क्योंकि यह एकादशी सोमवार के दिन है। सोमवार के दिन एकादशी होने से इसका महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि सोमवार का दिन भगवान शिव जी का प्रिय दिन होता है। सोमवारी एकादशी पे भगवान विष्णु जी के साथ भगवान शिव जी का भी पूजन किया जाता है। भगवान विष्णु जी शिव जी के आराध्य हैं। सोमवारी एकादशी पर शिव जी का पूजन करने से भगवान विष्णु जी का भी विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको सोमवारी एकादशी पर करने वाले बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं और भगवान शिव जी और विष्णु जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। भक्त यदि प्रसन्नता पूर्वक एक लोटा जल भी भोलेनाथ को अर्पित कर देते हैं तो भोलेनाथ उनकी मुंह मांगी मुराद पूरी कर देते हैं। लेकिन अगर आप कुछ विशेष प्राप्त करना चाहते हैं तो भगवान शिव जी को अपनी इच्छा के अनुसार अलग-अलग द्रव्य अर्पित करें। अगर आप लंबे समय से पैसों की तंगी से जूझ रहे हैं, आपको धन की हानि हो रही है, तो आप सोमवारी एकादशी के दिन शिवलिंग पर शहद मिलाकर जल अर्पित करें। इससे आय में वृद्धि होती है और आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होती है। परीक्षा और इंटरव्यू में सफलता प्राप्त करने के लिए सोमवारी एकादशी के दिन मिश्री मिले दूध से भगवान शिव जी का अभिषेक करें। भगवान शिव जी की कृपा से आपकी बौद्धिक क्षमता और ज्ञान में वृद्धि होगी और आप परीक्षाओं और इंटरव्यू में अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। अगर आपके वैवाहिक जीवन में कलह और कष्ट का माहौल बना हुआ है, तब भी आपको भगवान शिव जी को शहद मिला हुआ जल अर्पित करना चाहिए। बेहतर होगा कि पति पत्नी दोनों एक साथ मिलकर सोमवारी एकादशी के दिन भगवान शिव जी को शहद मिला हुआ जल अर्पित करें। इससे दाम्पत्य जीवन में चली आ रही समस्याएं दूर होती हैं। अगर आपको व्यापार या कारोबार में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा, तो आप सोमवारी एकादशी के दिन भगवान शिव जी का गन्ने के जूस से अभिषेक करें और अपनी समस्या को दूर करने की विनती करें। अगर समस्या ज़्यादा है तो यह उपाय आप प्रत्येक सोमवार को करें। इससे व्यापार और कारोबार में आ रही दिक्कतें दूर होती हैं और व्यापार में उन्नति होती है। आप अरेंज मैरिज करना चाहते हैं या लव मैरिज, आपके विवाह में किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आ रही है तो भी आप सोमवारी एकादशी के दिन और प्रत्येक सोमवार को आप गन्ने के जूस से भगवान शिव जी का अभिषेक करें। इससे विवाह में आ रही अड़चनें दूर होती हैं। अगर आपको कोई रोग है तो आप सोमवारी एकादशी के दिन भगवान शिव जी का कच्चे दूध से अभिषेक करें। इससे रोगों से मुक्ति मिलती है।
सोमवारी एकादशी के दिन भोलेनाथ को चंदन लगाने से आपके जीवन में मान सम्मान और ख्याति की कभी भी कमी नहीं आएगी। इन उपायों को करते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। आप अपनी इच्छा के अनुसार जो द्रव्य भगवान शिव जी को अर्पित कर रहे हैं, द्रव्य अर्पित करते समय आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें और महिलाएं और कन्याएं नमः शिवाय मंत्र का जाप करती रहें। इसके बाद भगवान शिव जी के सामने बैठकर भगवान विष्णु जी के इस महामंत्र का ग्यारह बार जाप करें। मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। सोमवारी एकादशी के दिन इन उपायों को करने से जीवन में चली आ रही सभी समस्याएं दूर होती हैं और भगवान शिव जी और भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारी और भी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.